Good evening everyone. A very good evening to all of you bachcho and welcome to Kreatryx YouTube channel my dear friends. We are live in Lakshya Batch 2.0 Control Systems. तो यार अब तक देखो हम लोग क्या कर चुके हैं, हम control systems का इंट्रोडक्शन देख चुके हैं, उनके प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस के बारे में बात कर चुके हैं, हम ये बात कर चुके हैं control system का प्री रिक्विजिट जो होता है laplace transform, उसको कैसे निकाला जाता है। और laplace में मैंने आपको बहुत अच्छे तरीके से पार्शियल फ्रैक्शन भी समझा दिया है कि आप पार्शियल फ्रैक्शन का कैसे यूज करते हैं while taking the inverse Laplace. और अब बच्चों टाइम आ चुका है to jump into the control systems, और आज एक्चुअली आपका पहला वो लेक्चर होने वाला है which will give you an insight in detail about control system. अभी तक हम बाहर बाहर से चीजें कर रहे थे, अभी तक हम अपना फाउंडेशन बना रहे थे, अब फाउंडेशन बन चुका है तो बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन शुरू हो जानी चाहिए भाई, और फटाफट से हमें कंसेप्ट्स पे डाइव कर जाना चाहिए। ठीक है, तो शुरू करते हैं यार। Let me first start by introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got All India rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained over 2 lakh students for GATE and ESE and I am currently working as a director at Unacademy for the GATE department. अब देखो यार, मेरे बारे में ये सारी बातें मेरे सभी बच्चे जानते हैं, लेकिन बच्चों क्या होता है, बहुत सारे बच्चे डेली चैनल पे नए आते हैं, हमारी फैमिली का पार्ट बनते हैं, and they should also get to know about all these credentials, ताकि वो हमारे साथ जुड़ पाएं और हमारे साथ जुड़ करके इस जर्नी को तय कर पाएं। और यार इतना कर दिया करो आप लोग, अगर चाहते हो ना control system एकदम बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक कवर हो, है ना, एकदम इनोवेटिव तरीके से कुछ नए तरीके भी मैं इसके अंदर अपनाऊं, तो please share the session as much as possible, क्योंकि यार आप लोग अगर सपोर्ट नहीं करोगे तो फिर क्या होगा, मैं भी यूट्यूब पे फिर कभी-कभी आया करूंगा, जब मूड हुआ तो सेशन लिया, नहीं मूड हुआ तो नहीं लूंगा सेशन। लेकिन अगर आप चाहते हो डेली जैसे पेड यूजर्स की क्लास लगती है रेगुलरली आप लोगों की भी क्लास लगे, तो please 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 share as much as possible. ठीक है, एंड बच्चों ये लिंक आपको याद रखना है, ये लिंक जो है ना आपके लिए लाइफलाइन है। लाइफलाइन कैसे है, यहां पे मैंने अनअकैडमी पे जितनी भी अब तक फ्री क्लासेस ली हैं पिछले 2 साल में, सारी लिस्टेड हैं, और बहुत जल्द अगर आप इस सीरीज को सपोर्ट करोगे तो मैं आपको अदर सब्जेक्ट्स के भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कराऊंगा, जैसे कंट्रोल के करा दूंगा। अभी कंट्रोल पढ़ा रहा हूं ना, तो कंट्रोल के चैप्टर बाय चैप्टर सारे पीवाईक्यू मैं आपको यहाँ पे प्रैक्टिस करा दूंगा। लेकिन इस लिंक को संभाल के रखें, इस सेशंस को, ये जो यूट्यूब की क्लासेस हो रही हैं, इनको ज्यादा से ज्यादा प्रमोट करें, क्योंकि यार देखो मेरे पास क्या साधन है, मैं सिर्फ अपने टेलीग्राम चैनल पे डाल सकता हूं, ठीक है, टीम के टेलीग्राम चैनल पे डाल सकता हूं, लेकिन आप लोग हो बेटा जो डेली एस्पिरेंट्स के बीच में उठते बैठते हो, तो अगर आप लोग शेयर करोगे ना तो उसका जो इंपैक्ट आएगा, जो एक तरह से चेन इफेक्ट बनेगा ना, मल्टीप्लिकेशन इफेक्ट बनेगा कि एक बच्चा अगर दो बच्चे तीन बच्चों तक इस चीज को पहुंचाएगा तो that impact will be immense. अभी आप लोग जो है ना ये चीज सोच नहीं सकते हो, ठीक है, अभी आप लोग ये सोच भी नहीं सकते हो बेटा कि स्टूडेंट कम्युनिटी में पावर कितना है। मतलब अगर एक स्टूडेंट ठान लेना कि यार हमको और ज्यादा कंटेंट चाहिए, हमको और ज्यादा सपोर्ट चाहिए और इसके लिए हम कुछ भी करने को तैयार हैं, तो मैं कह रहा हूं नथिंग इज इम्पॉसिबल। लेकिन आप लोग पता है क्या, थोड़ा सा ना सेल्फिश सोचते हो, यार मेरे को तो मिल ही रहा है, मैं तो क्लास कर ही रहा हूं, मुझे क्या सोचने की जरूरत है और आगे। लेकिन इसमें क्या होता है, देखो अगर सब लोग साथ मिलके नहीं चलेंगे ना तो इवेंचुअली सभी का नुकसान होगा। क्या होगा, अगर यहाँ पे बच्चे आएंगे नहीं इस सेशन में, इवेंचुअली मैं भी डीमोटिवेट हो जाऊंगा, फिर मैं छोड़ दूंगा। तो उससे क्या हुआ, जो बच्चे पढ़ रहे थे उनका भी लॉस हो गया। बट जो बच्चे आ रहे हैं अगर वो और ज़्यादा इसको शेयर करेंगे, बढ़ाने की कोशिश करेंगे, तो मुझे भी पढ़ाने में मज़ा आएगा, आपको भी पढ़ने में मज़ा आएगा। ठीक है, चल बेटा अभी तो ऐसा कुछ नहीं है बाहर के इंटरव्यू गाइडेंस के लिए, ठीक है। चल तो शुरू करते हैं यार आज transfer function and block diagram. तो आज हम बात करेंगे फाइनली Transfer Function और Block Diagram. तो देखो ये पहली यूनिट है हमारी control system की ना, जिसके अंदर Block Diagram आता है, Transfer Function का बेसिक आता है, इसके अलावा आपका एक कॉन्सेप्ट आता है सिग्नल फ्लो ग्राफ। ये पहली यूनिट है, सबसे बेसिक यूनिट यार मेरे भाई यही है, सबसे बेसिक यूनिट। और जैसा मैंने आपको ये बोला, इस control system के कोर्स और, और किसी कोर्स में क्या फर्क होगा, यहां कंटेंट आपको पूरा मिलेगा लेकिन स्ट्रक्चर्ड मिलेगा और कंसाइज वे में मिलेगा। क्योंकि मैं भी जानता हूं यार, जब एक सब्जेक्ट पे आपको डेढ़ सौ दो सौ घंटे लगाने पड़ जाते हैं ना, तो आप लोग भी इंटरेस्ट लूज कर जाते हो, वो मोटिवेशन जाने लगता है। तो वैसा नहीं, घसीटेंगे नहीं सब्जेक्ट को, तरीके से करेंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग सिखाते हुए करेंगे और आपको सब्जेक्ट में सॉलिड बनाते चलेंगे। हिमांशु बेटा कुछ भी मिलेगा गिफ्ट वाउचर अच्छा ही तो है। अब ये थोड़ी ना सोचते हैं गिफ्ट मिल रहा है तो क्या मिल रहा है, जो मिल रहा है बढ़िया है, ना से तो सब कुछ बेहतर है। चलो जी, अब देखो Transfer Function क्या होता है। अगर एक control system में आप देखो तो एक इनपुट लगाओगे, एक उसका आउटपुट मिलेगा। अब अगर आप इनपुट का laplace ले लें और आउटपुट का भी laplace ले लें तो उसके रेशियो को हम क्या कहते हैं, we call it as the Transfer Function. तो देखो होता क्या है एक्चुअली, अगर एक एलटीआई सिस्टम की बात की जाए ना यार, तो एलटीआई सिस्टम के अंदर एक आपका इनपुट रहता है जिसको हम कहते हैं आरटी, एक आपका आउटपुट रहता है which is called as CT, और फिर यहां पे होता है एलटीआई सिस्टम अब अक्सर पता है क्या होता है, ये जो एलटीआई सिस्टम है इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं by means of its impulse response. किससे रिप्रेजेंट करते हैं इसको? इसके इंपल्स रिस्पॉन्स से। बेटा ये इलेक्ट्रिकल ईसी इंस्ट्रूमेंटेशन सबके काम में आ जाएगा, जो कॉमन सब्जेक्ट है वो इलेक्ट्रिकल ईसी को अलग-अलग नहीं पढ़ाया जाता है। जैसे मान लो हमने लिखा एच टी। इंपल्स रिस्पॉन्स का मतलब क्या होता है मेरे भाई? इंपल्स रिस्पॉन्स का मतलब ये होता है जब सिस्टम में अगर आप impulse function as a input लगाओगे तो जो आउटपुट मिलेगा that is called as the impulse response. बात समझ में आ रही है? तो अगर सिस्टम में इनपुट लगाया जाए एक इंपल्स फंक्शन तो जो आउटपुट मिलता है that is your impulse response. तो हम क्या बोल रहे हैं, अगर हम इंपल्स रिस्पॉन्स की बात करें, मैं आपको बता रहा हूं ये Transfer Function की थ्योरी कहां से आई है। पहली बात तो ये आया है सिर्फ एलटीआई सिस्टम के लिए। तो जब मैं इंपल्स रिस्पॉन्स की बात करता हूं ना, तो मैं क्या बोलता हूं मेरे भाई <clears throat> कि अगर आरटी यानी इनपुट पे control system का ना इनपुट ज्यादातर आरटी से ही दिखाते हैं, ठीक है, आर से रिप्रेजेंट करते हैं और इसका आउटपुट सी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो then C of T is equal to H T, और ये कहलाता है इंपल्स रिस्पॉन्स। क्या कहलाता है भाई ये? Impulse response. और ये पता है इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों इंपल्स रिस्पॉन्स इतना पॉपुलर है बेटा? ये इसलिए इतना पॉपुलर है क्योंकि इसके माध्यम से आप किसी भी इनपुट का आउटपुट निकाल सकते हो, आप किसी भी इनपुट के लिए आउटपुट निकाल सकते हो। हाँ बेटा टेस्ला बैच से कर लो अगर जल्दी करना है। तो हम क्या कह रहे हैं, using impulse response H T we can compute output यानी कि C T for any R T. ये इसकी खासियत है, ठीक है। तो अब यहां पे क्या होता है मेरे भाई, यहां पे फंडा ये होता है C T is R T convolution with H T, ठीक है। ये कन्वोल्यूशन के बारे में मैंने थोड़ा सा जिक्र किया था बेटा laplace के अंदर। अभी मैं जब आपको laplace पढ़ा रहा था तो मैंने आपको कन्वोल्यूशन के बारे में जिक्र किया था कि कन्वोल्यूशन जो होता है जब laplace डोमेन में जाते हैं इट कन्वर्ट्स टू मल्टीप्लिकेशन। तो सेम चीज यहां हो रही है, यहां पे जो आपका कन्वोल्यूशन आ रहा है तो output is convolution of input and the Laplace sorry and the impulse response. अब क्या होता है बेटा, अब ना यहां पे हम laplace transform लेते हैं। हम क्या करते हैं, take Laplace transform both sides. ठीक है जी, दोनों तरफ laplace ले लो। अगर मेरे बच्चों दोनों तरफ laplace लोगे तो ये बनेगा C of S, R of S, H of S. यानी ये जो कन्वोल्यूशन था ना, ये किसमें कन्वर्ट हो गया बेटा, ये मल्टीप्लिकेशन में हो गया। तो ये जो आया एच ऑफ एस, ये कहलाता है फिर Transfer Function. अब समझ में आया? तो बेसिकली ये जो Transfer Function है ना, Transfer Function कुछ भी नहीं है। अगर सिग्नल की टर्म्स में देखो, Transfer Function सिग्नल सिस्टम की टर्म्स में अगर देखो, is equal to Laplace transform of L T I, sorry Laplace transform of impulse response. ठीक है, और ये जो इंपल्स रिस्पॉन्स वाला फंडा है ना यार, ये सिर्फ चलता है एल टी आई सिस्टम में, इसीलिए Transfer Function भी जो है ना एल टी आई सिस्टम्स के अंदर ही बातचीत की जाती है इस बारे में। तो देखो ये आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो ये चीज आपको पता रहनी चाहिए। When we talk about Transfer Function, दो चीजें आपको पता होनी चाहिए। एक तो it is the ratio of Laplace transform of the output to the Laplace transform of the input. दूसरा it is the Laplace transform of impulse response. Clear हुआ? ये समझ आया ना? ये Transfer Function की थ्योरी शुरू कहां से हुई? इसने वहीं से जन्म लिया बेटा जहां आप सिग्नल सिस्टम में किसी भी सिस्टम का आउटपुट डिराइव कर रहे थे। जब आप सिग्नल सिस्टम पढ़ रहे थे तो अब आप कह रहे थे किसी भी सिस्टम का आउटपुट कन्वोल्यूशन से निकाला जाता है, और वहीं से इस थ्योरी की शुरुआत हुई, वहीं से Transfer Function ने जन्म लिया। क्लियर हो गई बात? अब देखो कंसेप्ट ऑफ Transfer Function अगर यहां देखा जाए, अब यहां पे हम क्या कह सकते हैं, देखो जैसे अगर मैं एक केवीएल लिखूं, VT is equal to R I T plus L D by D T of I T, ये लिख सकते हो केवीएल से। Supply is equal to the voltage drop across the resistance and the inductor, and the inductor. ठीक है, अब यहां पे अगर आप देखें laplace अगर लें तो V S is equal to R I S plus S L I S. ठीक है, तो अगर आप ये कहें कि भाई मेरा करंट जो है आउटपुट है और वोल्टेज जो है इनपुट है, तो इसका Transfer Function क्या हो गया, one by R plus S L. ठीक है, मैं यहां पे किसको ट्रीट कर रहा हूं आउटपुट की तरह, current is being treated as output and voltage is being treated as input. लेकिन पता है, अगर आप एक चीज देखो यार, मैंने डेरिवेटिव का laplace क्या लिखा, एस एल आई एस, मैंने माइनस आई जीरो तो नहीं किया। अगर आपको याद हो बेटा, तो मैंने जब आपको डेरिवेटिव प्रॉपर्टी पढ़ाई थी तो मैंने आपको ये नहीं बोला था कि अगर laplace transform इसका लेना हो तो ये होगा S I S minus I zero. अब आपका क्वेश्चन ये होना चाहिए था, सर ये जीरो आई जीरो कहां गया? तो अगर आप ध्यान से देखो, आई जीरो को मैंने एक तरह से जीरो माना हुआ है, यानी what I am assuming is the zero initial current. तो अगर मैं इस टर्म की बात करूं ना मेरे भाई, ये जो टर्म दिख रही है, this has been considered as zero, considered as zero. तो इसका मतलब क्या हुआ मेरे भाई कि Transfer Function अप्रोच सिर्फ तभी चल सकती है जब इनिशियल कंडीशन आप इग्नोर कर दें। तो देखो मैंने दो चीजें बता दी, Transfer Function की अप्रोच सिर्फ वैलिड है एलटीआई सिस्टम के लिए, इसने जन्म लिया है कन्वोल्यूशन से, और Transfer Function सिर्फ तभी तक निकाला जा सकता है जब इनिशियल कंडीशन जीरो हो जाए। चमका भाई सबको? जल्दी से बताओ, सभी को चमक गया ये बढ़िया तरीके से? चमक गया भाई, मजा आ गया? सारी चीजें मैंने डिराइव करके दिखा दी हैं बेटा। Transfer Function हवा में नहीं है, जहां आप सिग्नल पे एलटीआई सिस्टम खत्म करते हो वहां से मैं Transfer Function शुरू करता हूं, ठीक है। अब देखो यार क्या होता है, कुछ, कुछ सिग्नल आपको पता होने चाहिए, ये भले ही आप सिग्नल सिस्टम में पढ़ते हो, बट कुछ सिग्नल ऐसे हैं जो कि बहुत फ्रीक्वेंटली ना कंट्रोल में देखने मिलते हैं, है ना। आप सिग्नल में पढ़े हो, मैं जानता हूं बेटा आपको नॉलेज है, लेकिन फिर भी एक बार रिविजिट कर लेते हैं, कोई बुराई तो है नहीं। कोई बुराई है क्या भाई रिवाइज करने में? बताओ आप ही लोग। पहला होता है बेटा इंपल्स सिग्नल। अब इंपल्स सिग्नल की परिभाषा क्या है? अब ये मत सोचना इंपल्स की सारी प्रॉपर्टी मैं यहां पढ़ाने बैठूंगा, सिग्नल के लेवल पे ऑब्वियसली नहीं पढ़ाऊंगा, ठीक है, लेकिन कुछ चीजें जरूर बताऊंगा। देखो यहां पे क्या होता है, इंपल्स फंक्शन जब ड्रॉ करते हैं ना तो हम ऐसे दिखाते हैं, ये होता है डेल्टा टी। इस फंक्शन की खासियत ये है कि ये लेफ्ट में भी जीरो होता है, राइट में भी जीरो होता है, बस ये जीरो पे वैल्यू नॉन जीरो देता है, सिर्फ ये जीरो पे एग्जिस्ट करता है, बाकी सभी पॉइंट्स पे इट्स ऑलवेज जीरो। तो इसको पता है कैसे लिख देते हैं, इसको ऐसे लिख देते हैं delta t is equal to zero for all t not equal to zero. यानी हर कोई ऐसा पॉइंट जहां t जीरो ना हो वहां मेरा डेल्टा t जीरो आएगा, डेल्टा t जीरो आएगा। और delta t tends to infinity at t equal to zero. Zero पे ना ये डिसकॉन्टिन्यूअस हो जाता है, ये इंफिनिटी को चला जाता है। तो सर अगर ये इनफाइनाइट को जा रहा है तो मैं इसका क्या काम लूंगा? बेटा भले ही ये इनफाइनाइट को जा रहा है, पता है इसकी एक बहुत अच्छी खासियत होती है। इस फंक्शन की खासियत ये है मेरे भाई कि अगर इसको इंटीग्रेट करो ना माइनस इंफिनिटी से इंफिनिटी तो इसका एरिया आता है वन। इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? Unit impulse. जब हम यूनिट इंपल्स की बात करते हैं ना तो उसका मतलब होता है एरिया वन, एरिया वन। अच्छा वैसे ऐसे सोचो, इंपल्स जो होता है, ऐसे कहते हैं कि कुछ लोग इंपल्सिव होते हैं। जो ऐसा बोलते हैं ना कि कुछ लोग इंपल्सिव होते हैं, माने वो तुरंत रिएक्ट करते हैं फटाक से, कुछ भी चीज खराब हुई तुरंत गुस्सा आ गया, है ना, कुछ भी चीज उनके अनुसार नहीं हुई तुरंत उनका रिएक्शन आ गया। ऐसे लोगों को इंपल्सिव बोला जाता है। इंपल्सिव माने जो सोचते नहीं है, रिएक्ट पहले करते हैं। इंपल्स फंक्शन भी तो ऐसे ही है, झटके से इंफिनिटी चला गया, अचानक से सडन हुआ, तो सडन होने के कारण इसको इंपल्स बोलते हैं। और जिन लोगों का नेचर ऐसा होता है उन्हें इंपल्सिव भी बोला जाता है। ठीक है, तो ये हुई यूनिट इंपल्स की बात। अब आपको इसमें तो रिलेशन मुझे बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, इंपल्स रिस्पॉन्स और Transfer Function. अभी मैंने आपको बताया बेटा, Transfer Function is the Laplace transform of impulse response. ठीक है, लाइटनिंग कह सकते हो इंपल्स, लेकिन एग्जैक्टली नहीं होता। लाइटनिंग का क्या होता है ना, फाइनाइट ड्यूरेशन होता है गौरव। क्या होता है लाइटनिंग का बहुत छोटा ड्यूरेशन होता है, maybe in nano seconds and all, nano second या मिली सेकेंड के अंदर, तो एग्जैक्टली उसको इंपल्स नहीं कह सकते, उसको रेक्टेंगुलर फंक्शन कहते हैं। ठीक है, कि सडनली वोल्टेज बढ़ी और फिर से गिर गई जैसी लाइटनिंग गायब हुई। अब आता है भाई स्टेप सिग्नल। अब ये स्टेप सिग्नल क्या बला है? स्टेप सिग्नल है सीढ़ी की तरह। सीढ़ी को स्टेप बोलते हो ना, जिम में वो देखो जिम वाला कभी-कभी सीढ़ी पे एक्सरसाइज कराता है, सीढ़ी चढ़ो उतरो चढ़ो उतरो, वैसा ही कुछ है यहाँ। यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ पे ना फंक्शन जीरो पे एकदम एक सीढ़ी चढ़ जाता है। ठीक है, जैसे मान लो ये टाइम एक्सिस है और यहाँ पे आपका जो फंक्शन है वो जीरो है।
ठीक है, यहाँ पे आपका फंक्शन जीरो है और सपोज यहाँ पे ए हो गया, तो अचानक से देखो फंक्शन ने ए हाइट की सीढ़ी चढ़ ली, तो फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो गया बेटा। जीरो से पहले जीरो और जीरो के बाद ए। जब फंक्शन की लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू और राइट हैंड साइड की वैल्यू किसी भी पॉइंट के अबाउट बराबर नहीं होती तो उसे कहते हैं डिसकंटिन्यूअस, है ना। डिसकंटिन्यूटी की लिमिट, सॉरी डेफिनेशन क्या होती है कि किसी भी फंक्शन की किसी भी पॉइंट पे left hand limit is not equal to the right hand limit. तो यहाँ जीरो पे अगर देखोगे तो लेफ्ट हैंड लिमिट है जीरो, राइट हैंड लिमिट है ए, तो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड लिमिट ना बराबर होने के कारण दिस इज डिसकंटिन्यूअस। तो ये फंक्शन जो होता है ना, this is discontinuous at t equal to zero. अब इस फंक्शन की डेफिनेशन क्या होती है, देखो यहाँ पे ऐसे लिखते हैं R T is equal to A U T, तो इसकी वैल्यू है a for t greater than zero, zero for t less than zero. Zero पे ये अनडिफाइंड होता है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना कि जीरो के आगे और पीछे वाली वैल्यू का एवरेज डिफाइन कर देते हैं। क्या कह देते हैं कि जीरो के पहले तो जीरो था और जीरो के बाद ए है, ए और जीरो का अगर एवरेज ले लो तो हम कह देते हैं ए बाई टू। लेकिन बेटा वो एक्चुअली स्टेप सिग्नल नहीं होता, वो हैवी साइड स्टेप फंक्शन होता है। जहाँ हम हाफ डिफाइन करते हैं ना, वो एक मॉडिफाइड वर्जन है स्टेप फंक्शन का, that is not pure step function. Pure step function जो है ना वो जीरो पे इनडिटर्मिनेट होता है, जीरो पे इट्स वैल्यू इज अनडिफाइंड। ठीक है जी। अब देखो इसको आप यूनिट स्टेप बोलोगे, unit step if a equal to one. अगर इसकी हाइट वन है ना तो इसको यूनिट स्टेप बोल देते हैं। और पता है खासियत क्या होती है, जो यूनिट स्टेप फंक्शन होता है ना, ये इंपल्स से ही जन्मा है। कैसे? इंपल्स का इंटीग्रेशन है ये, ये इंपल्स का इंटीग्रेशन होता है। तो अगर इंपल्स को माइनस इंफिनिटी से किसी टाइम टी तक इंटीग्रेट कर दो ना तो आपको यूनिट स्टेप मिल जाता है। ठीक है, माइनस इंफिनिटी से इंटीग्रेट शुरू करो करना और टी तक करो। टी कौन सा टाइम है जहाँ पे आपको स्टेप फंक्शन की वैल्यू चाहिए। जैसे मान लो आपको पता करना है स्टेप फंक्शन पांच सेकंड पे कितना आएगा, तो आप इंपल्स का इंटीग्रेशन कर लो from minus infinity to five. ठीक है गौरव, ऐसा जरूरी नहीं है कि जीरो और ए के बीच में ही वैल्यू लाई करे बेटा, डिसकॉन्टिन्यूअस से कुछ भी वैल्यू हो क्या फर्क पड़ता है, है ना, समझ रहे हो, उस पॉइंट की वैल्यू ही अनडिफाइंड है ना।
अब आता है रैंप सिग्नल। रैंप कैसा होता है? घर का रैंप देखे हो ना कभी, व्हीकल चढ़ाए हो गया, पैदल भी चढ़े होगे, रैंप बना रहता है। तो ये होता है टी यू टी। क्या होता है ये? टी, या चलो ए टी यू टी लिख लो, ज्यादा अच्छा रहेगा, A T U T. U T का मतलब ये हो गया ना यार कि ये जीरो के आगे ही एग्जिस्ट करेगा। मतलब जब आप t को जीरो से बड़ा डालोगे ना तो ये यू टी वन हो जाएगा, तो बचेगा ए टी, और जीरो से छोटा डालोगे तो यू टी जीरो हो जाएगा, तो आ जाएगा जीरो। तो यानी जो रैंप फंक्शन है ये t ग्रेटर देन जीरो पे ही एग्जिस्ट करेगा, जीरो के पहले ये जीरो रहने वाला है। अब अगर ये ए टी है तो यहां पे अगर आप इस फंक्शन को देखो ना, अगर आप बेटा इस फंक्शन को देखेंगे तो बात यहां पे क्या आ रही है कि ये जो ए टी है ये टाइम के साथ लीनियरली वेरी कर रहा है ना, y इक्वल टू एम एक्स के हिसाब से, y इक्वल टू एम एक्स वाला हिसाब किताब आ रहा है, ठीक है। ऐसे देखो लीनियर लाइन आ गई, ये हो गया आर टी, ये हो गया टी, ये जो स्ट्रेट लाइन आ गई इसका स्लोप होगा ए। जैसे अब दोबारा से देखो रिविजिट करते हैं, इंपल्स का एरिया था ए, अगर ए डेल्टा टी लिखोगे ना, अगर इंपल्स को ए डेल्टा टी लिखोगे तो उसका एरिया होता है ए। मैं यहां पे लिख भी देता हूं, if R T equal to A delta T, तो इसका मतलब होगा इंपल्स ऑफ एरिया ए। फिर बेटा आप यूनिट स्टेप में गए, यूनिट स्टेप में ए यू टी जो आपने लिखा उसमें ए था कितने अमाउंट का जंप है, इंपल्स में तो ए एरिया था, स्टेप में यह पता चला कितने अमाउंट का जंप है, और रैंप में ए हो गया उसका स्लोप, ए क्या हो गया उसका स्लोप। तो देख रहे हो सबके आगे ए लगा रहे हैं लेकिन ए का मतलब बदलते जा रहा है, एक में एरिया, एक में मैग्नीट्यूड और एक में स्लोप, ठीक है। तो ये वाला हमारा हो जाता है भाई रैंप सिग्नल। और रैंप सिग्नल को अगर लिखना हो ना, देखो यूनिट रैंप की अगर बात करें, यूनिट रैंप का मतलब ये मत समझना रैंप ऑफ मैग्नीट्यूड वन, इसका मतलब होता है ramp of slope one unit, ramp of slope one unit. तो अगर ऐसा लिखना है ना, देखो टी यू टी ये जो है ये यू टी का रनिंग इंटीग्रल है, जैसे आपका इंपल्स का रनिंग इंटीग्रल यूनिट स्टेप था, ऐसे यूनिट स्टेप का रनिंग इंटीग्रल रैंप होता है। तो ये जो फंक्शन होते हैं ना, इन्हें सिंगुलैरिटी फंक्शन बोलते हैं। सिंगुलैरिटी पता है क्यों बोलते हैं? देखो अगर इनका laplace निकालोगे, इसका जो laplace होता है ना वो होता है ए बाय एस स्क्वायर। तो इसका ना एस पे दो पोल्स आ रहे हैं, ए बाय एस स्क्वायर आने के कारण इसका मतलब है second order pole at origin. अगर यहां निकालते बेटा यूनिट स्टेप का laplace निकालते तो ए बाय एस, तो एस का यहां पे डिनोमिनेटर में आया यानी कि वन पोल एट ओरिजिन, और यहां पे अगर are of S निकालते तो आता ए। तो देखो जिस जिसके डिनोमिनेटर में एस आ रहा है आप कह सकते हो ओरिजिन पे एक पोल आ रहा है, ओरिजिन पे एक पोल आ रहा है। गौरव ऐसा नहीं बोलोगे अनस्टेबल सिस्टम है, ये सारे सिग्नल है, सिस्टम कहां से आ गया, समझ रहे हो? सिस्टम अनस्टेबल तो तब होगा ना जब इंपल्स रिस्पॉन्स की बात करूंगा, Transfer Function की बात करूंगा, मैं तो laplace transform की बात कर रहा हूं। देखो पता है बच्चों के माइंड में ना ये बहुत कंफ्यूजन होता है, क्या करते हैं देखते हैं ओरिजिन पे दो पोल आए माने अनस्टेबल। अरे अनस्टेबल है क्या? कभी सिग्नल अनस्टेबल हुए हैं क्या? समझ रहे हो मेरी बात? देखो laplace transform किसी भी सिग्नल को टाइम डोमेन से एस डोमेन में ले जाने का जरिया है, और Transfer Function जो है वो एक तरह का laplace transform है, वो एक फंक्शन का laplace transform है। किस फंक्शन का? इंपल्स रिस्पॉन्स का। तो हर laplace transform Transfer Function नहीं होता। Laplace transform तो एक मैथमेटिकल टूल है जिससे टाइम डोमेन का फंक्शन एस डोमेन में जाता है। इसका यह मतलब थोड़ी कि कहीं भी laplace लिखा हो जी उसके पोल्स चेक करके ये तो स्टेबल है ये तो अनस्टेबल है, ऐसा नहीं। अगर वो laplace transform एक Transfer Function है तो माने वो एक सिस्टम को रिप्रेजेंट कर रहा है, तब मैं सिस्टम की स्टेबिलिटी और अनस्टेबिलिटी पे कमेंट करूंगा। हर laplace transform से कमेंट करते नहीं फिरूंगा। बात समझ में आ गई भाई गौरव? और बाकी बच्चों को भी ये बात समझ आई। ये गलती मैक्सिमम बच्चे करते हैं। यहां वर्ड पढ़ो, ये सिग्नल है, ये सिस्टम नहीं है, समझ रहे हो? सिग्नल का laplace ले रहे हैं। बेसिकली ये जो सिग्नल्स हैं ये सिस्टम के अंदर इनपुट लगेंगे, और सिग्नल कभी स्टेबल या अनस्टेबल नहीं होता। सिग्नल बाउंडेड अनबाउंडेड हो सकता है, ये कह सकते हो ये एक बाउंडेड सिग्नल है और ये कह सकते हो कि ये एक अनबाउंडेड सिग्नल है, लेकिन इट्स नॉट अ सिस्टम। अब आता है भाई पैराबॉलिक। पैराबॉलिक होता है रैंप का भी पापा, इसका फंक्शन होता है A T square by two U T, A T square by two U T, ठीक है। श्रेयन बेटा मैंने सारे कोर्सेज डाल दिए, मेरी प्रोफाइल पे जाके देखोगे मिल जाएगा। मशीन का कोर्स मेरे ख्याल 15 जून से आ रहा है। अब यहां पे क्या होता है, यूटी लगाने के कारण इसका भी फंडा ऐसा होता है, A T square by two for t greater than zero and zero for t less than zero. वैसे पता है यहां इक्वल टू भी लगा सकते हो यार, ये फंक्शंस ऐसे नहीं है रैंप और parabolic which are discontinuous at zero. देखो यूनिट स्टेप तो डिसकॉन्टिन्यूअस था यार, ये जीरो पे डिसकॉन्टिन्यूअस था, तो यहां जब लिमिट आई तो एक में ग्रेटर आया एक में लेसर आया, इक्वल टू कहीं नहीं आया क्योंकि जीरो पे वैल्यू अनडिफाइंड थी। लेकिन अगर अब आप बेटा इस फंक्शन को देखोगे, जीरो के जस्ट पहले भी इसकी वैल्यू जीरो होगी और जीरो के इमीडिएटली बाद भी जीरो होगी। ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस है, कॉन्टिन्यूअस होने के कारण यहां पे आप एक जगह इक्वल टू लगा सकते हो, ऊपर लगाओ नीचे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब यहां पे अगर इसका ग्राफ ड्रॉ करूं मैं, देखो तुम लोगों ने ना मुझे पूरा टॉपिक से डेविएट ही कर दिया या अनस्टेबल बोल के। चलो अभी मैं वापस आऊंगा जो बात मैं बता रहा था, जस्ट नाउ आई रिमेंबर्ड कि बात कुछ और चल रही थी, बीच में तुम ले आए अपना स्टेबल अनस्टेबल, बट चलो अच्छा ही है ले आए, कम से कम क्लैरिटी तो मिल गई। देखो जीरो के पहले ये जीरो रहता है और जीरो के बाद ये ऐसे पैराबॉलिक उठता है। अब ये जो फंक्शन है ना बेटा पैराबॉलिक, ये जो फंक्शन है पैराबॉलिक, ये कैसे लिखा जाता है, T square by two U T, इसको लिखते हैं running integration of T U T. आप सोच रहे होगे सर टाउ क्यों यूज कर रहे हो? बेटा देखो जब लिमिट्स में टी आ जाए ना तो अंदर फंक्शन के अंदर टी कभी मत रखना, अंदर कोई और वेरिएबल यूज कर लो, टाउ यूज कर लो, के यूज कर लो, अल्फा यूज कर लो, बीटा, कुछ भी अलग। मतलब कि इंटीग्रेशन जिस फंक्शन का हो रहा है उसका वेरिएबल और लिमिट्स का वेरिएबल अलग अलग होना चाहिए। लिमिट के अंदर टी की टर्म्स में अगर वैल्यू रख रहे हो तो इंटीग्रेशन टी की टर्म्स में नहीं होगा। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई भाई यहां पे। और देखो इसका जो laplace आएगा वो आएगा ए बाय एस क्यूब। अब अभी कोई बच्चा पूछ रहा है sir A by S cube कैसे आता है? बेटा डायरेक्टली आप टी एक्स टी वाली प्रॉपर्टी लगा लो जो कल laplace में पढ़ाई थी। इसका पता है आपको ए बाय एस स्क्वायर, यहां पे टी से मल्टीप्लाई करो एक डेरिवेटिव बनेगा, फिर टू से डिवाइड कर देना तो ये भी टू से डिवाइड हो जाएगा।
But sir step function में t equal to zero magnitude is a, R t equal to a. नहीं, गलत है बिल्कुल। स्टेप फंक्शन की जीरो पे कभी भी वैल्यू डिफाइंड नहीं होती। आप ये कह सकते हो स्टेप फंक्शन जीरो प्लस पे ए है, है ना, जीरो प्लस पे यानी इमीडिएटली आफ्टर जीरो। अब मैं आपको क्या बता रहा था बेटा कि इन्हें कहते हैं सिंगुलैरिटी फंक्शन। सिंगुलैरिटी क्यों? क्योंकि यहां पे देखो ओरिजिन पे पोल आ रहा है। ओरिजिन पे पोल आने का मतलब है पोल कहलाता है सिंगुलैरिटी। सिंगुलैरिटी कई तरह की हो सकती है, जिनमें से एक है पोल। सिंगुलैरिटी का मतलब होता है वो पॉइंट्स जहां पे आपका फंक्शन डिफाइंड ना हो। यहां पे अगर जीरो रखोगे तो इंफिनिटी चला गया ना, इंफिनिटी को तो अनडिफाइंड ही मानोगे। तो इसको pole is also a type of singularity. तो ये जितने भी फंक्शन है एक दूसरे के इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन से आ रहे हैं, ये सारे फंक्शन कहलाते हैं सिंगुलैरिटी फंक्शन, क्योंकि इनमें ये बात कॉमन है कि पोल कहां पे लाई कर रहा है, जीरो पे। सभी का पोल कहां पे लाई कर रहा है, जीरो पे। अब देखो अगर हम बात करें डेल्टा टी, ये होता है बेटा डेरिवेटिव ऑफ स्टेप फंक्शन। जैसे स्टेप फंक्शन इंटीग्रेशन है ना डेल्टा का, ऐसे ही डेल्टा है स्टेप का डेरिवेटिव। तो देखो स्टेप फंक्शन इसका इंटीग्रेशन, बट आपका जो स्टेप फंक्शन है वो रैंप का डेरिवेटिव है भाई, वो रैंप का डेरिवेटिव है। तो ये जो फंक्शंस है ना ये आपस में इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन से जुड़े हैं। अब जो रैंप है वो यूनिट स्टेप का इंटीग्रेशन है भाई, रैंप जो है वो यूनिट स्टेप का इंटीग्रेशन है। वहीं रैंप जो है वो पैराबॉलिक का डिफरेंशिएशन है, वो आपका पैराबॉलिक का डिफरेंशिएशन है। ऐसे ही अब जो आपका पैराबॉलिक है वो रैंप का इंटीग्रेशन है, जो पैराबॉलिक है समझ रहे हो, वो रैंप का इंटीग्रेशन है। तो इस तरह से सारे फंक्शन जुड़े होते हैं। और पता है आगे चल के जब हम टाइम रिस्पॉन्स में जाएंगे, मैं आपको एक चीज बताऊं, इनके जो रिस्पॉन्सेज होते हैं, मतलब जब इन फंक्शंस को एज अ इनपुट जो लगाया जाता है तो जो आउटपुट बनेगा उसे क्या बोलोगे, रिस्पॉन्स। इंपल्स का आउटपुट कहलाता है इंपल्स रिस्पॉन्स, स्टेप का आउटपुट कहलाता है स्टेप रिस्पॉन्स। तो देखो इंपल्स का जो आउटपुट होता है that is called as impulse response. आगे कभी कोई आपसे पूछे ना इंपल्स रिस्पॉन्स क्या चीज है, आपको कंफ्यूजन आए तो बोलना भैया इंपल्स का आउटपुट। स्टेप का आउटपुट क्या कहलाता है भाई, स्टेप रिस्पॉन्स।
ठीक है। रैंप का आउटपुट क्या कहलाता है भाई? रैंप रिस्पॉन्स। और पैराबॉलिक का आउटपुट क्या कहलाता है? पैराबॉलिक रिस्पॉन्स। ठीक है भाई। अब मेरे बच्चों एक चीज समझो, ये जो लेफ्ट हैंड साइड पे फंक्शंस लिखे हैं, है ना, पैराबोला, रैंप, स्टेप, ये सारे तो आपस में डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन से रिलेटेड है। एक फंक्शन दूसरे का डेरिवेटिव या इंटीग्रेशन है। ऐसे ही इनसे बनने वाले जो आउटपुट होते हैं ना, उनमें भी सेम रिलेशन एग्जिस्ट करता है। यानी अगर मैं ये बोलूँगा ना कि unit step is the integration of impulse, तो step response is also the integration of impulse response. अगर आप ये बोलोगे unit step is derivative of ramp, तो step response is also the derivative of ramp response. Why are the limits from minus infinity to t? बेटा इसी तरह से डिफाइंड है, समझ रहे हो। माइनस इन्फिनिटी पे कोई भी फंक्शन जीरो होगा ये मान के चलते हैं, वहाँ से एक्यूमुलेट करना शुरू करते हैं। इसको एक्यूमुलेटर कह सकते हो, रनिंग इंटीग्रेटर कह सकते हो। तो जिस पॉइंट पे आपको वैल्यू चाहिए माइनस इन्फिनिटी से चलते चलते वहाँ तक की वैल्यू ऐड कर लो, तो जो भी आपका सम आएगा, इंटीग्रेशन आएगा, वही आपकी फंक्शन की वैल्यू बनेगी। मतलब इंपल्स की वैल्यू को अगर माइनस इन्फिनिटी से लेके टी तक ऐड कर लें तो स्टेप फंक्शन की वैल्यू बनती है टी पे। स्टेप को अगर माइनस इन्फिनिटी से टी तक ऐड कर लें तो वो रैंप की वैल्यू होती है टी पे। रैंप को अगर माइनस इन्फिनिटी से टी तक ऐड कर लें तो पैराबॉलिक की वैल्यू होती है टी पे, इस टाइप से। ठीक है, अब प्रॉपर्टीज क्या है भाई Transfer Function की? पहली बात, it is only derived for a linear time invariant system, है ना। कह सकते हो बेटा जीरो से टी में सेम वैल्यू आएगी पैदिनी, लेकिन वो इसलिए क्योंकि जीरो के पहले सारे फंक्शन जीरो थे, समझ रहे हो, जीरो के पहले सारे फंक्शन जीरो थे। लेकिन अगर मैं कोई ऐसा प्रैक्टिकली आपको फंक्शन दे दूँ जो जीरो के पहले एग्जिस्ट करता हो तो आपकी वैल्यू गलत हो जाएगी। ठीक है जी, ये पॉइंट मैंने आपको बताया था। Transfer function between an input variable and output variable is the Laplace transform of impulse response. ये भी मैं आपको बता चुका भाई, Laplace transform of impulse response है कि नहीं है, ये मैंने आपको बताया। All initial conditions are set to zero, यह भी मैंने बताया था। Initial conditions of the system are Set to zero. बताया था ना, इनिशियल कंडीशन जीरो रखनी है। Transfer function is independent of the input. अब देखो कई सारे बच्चों को ये कंफ्यूजन हो जाती है कि सर अगर इनपुट बदल दूं तो आउटपुट बाय इनपुट जो Transfer Function है वो भी तो बदल जाएगा। नहीं मेरे भाई, देखो Transfer Function क्या है, ये है Laplace transform of impulse response. ये इनपुट पे डिपेंड नहीं करता, बल्कि क्या होता है, input and Transfer Function are independent of each other. ये एक दूसरे से आजाद हैं, समझ रहे हो, are independent of each other, but output इन दोनों का फंक्शन बनता है, आउटपुट इन दोनों पे डिपेंड करता है। देखो चलो एक एग्जांपल देता हूं, जैसे एक गाड़ी ले लो, गाड़ी जो है एक सिस्टम है, उसको चलाने वाला बंदा जो है वो इनपुट है। तो ये गाड़ी और ये बंदा जो ड्राइवर है, ये दोनों आपस में इंडिपेंडेंट है। गाड़ी ड्राइवर पे डिपेंड नहीं करती, ड्राइवर गाड़ी पे डिपेंड नहीं करता। लेकिन जब गाड़ी चलती है तो वो आउटपुट है। तो गाड़ी चलेगी कैसे ये इस बात पे भी डिपेंड करेगी गाड़ी कौन सी है और चलाने वाला कितना अच्छा ड्राइवर है, समझ रहे हो, दोनों चीजों पे डिपेंड करेगी ना। यानी गाड़ी से निकलने वाला आउटपुट, यानी गाड़ी की जो परफॉर्मेंस है वो इस पे भी डिपेंड करती है ड्राइवर कैसा है और गाड़ी कैसी है। लेकिन ना तो ड्राइवर कार पे डिपेंड करता, ना ही कार ड्राइवर पे डिपेंड करती। इसीलिए कार अगर एक सिस्टम है, system never depends on the input. Actually the output of the system depends on two factors, input and the system. ठीक है, गौरव ने बिल्कुल सही बात कही बेटा। Transfer Function जो है, यहां पे मैं ये भी लिख देता हूं, Transfer Function only applicable for SISO system. SISO का मतलब single input single output. But वैसे लॉजिकल है ना यार Gaurav, C S by R S है तो सी एस भी एक ही है, आर एस भी एक ही है, यानी एक ही इनपुट है एक ही आउटपुट है, तो सीसो सिस्टम कह सकते हो, single input single output. Clear हो गया? तो Transfer Function समझ गए भाई अच्छी तरीके से, जल्दी बता दो Transfer Function का बेसिक क्लियर हुआ अच्छे से, सारे आपको बेसिक फंक्शन समझ आए, रैंप, इंपल्स, ये सारी चीजें रिवाइज हुई कि नहीं हुई अच्छे तरीके से? अब जरा ये देखो, आईआर का मतलब impulse response of a function is CT. जरा बताओ ओपन लूप Transfer Function, अभी ये मत सोचना ओपन लूप क्लोज लूप, वैसे मैं आपको कंसेप्चुअली ये समझा चुका हूं, लेकिन अभी Transfer Function में आना बाकी है।
बना दो यार जल्दी से इसको। ये इंपल्स रिस्पॉन्स दिया है, Transfer Function आपसे पूछ रहा है, बनाओ। और आज रात को जो है ना स्पेशल क्लास पे एक मस्त सेशन ले रहा हूँ, डिफरेंट सेशन ले रहा हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं कि यार सर हमें जो है ना फाइनेंशियल इशू है, हम लोग अपना जो भी है खर्चा नहीं निकाल पा रहे हैं। तो कुछ ऐसी बातें हम लोग करेंगे कि एक स्टूडेंट लाइफ में रहते हुए आप किस तरह से अपने फाइनेंसेस को मैनेज कर सकते हो, कैसे आप सेल्फ डिपेंडेंट बन सकते हो, ये चीज़ें आज डिस्कस करेंगे, है ना। हाँ जी, तो क्या होता है भाई, बात ये होती है कि Transfer Function is Laplace transform of impulse response. देखो ये जो है ना t ग्रेटर देन जीरो, इसका मतलब है ut, समझ रहे हो? t ग्रेटर देन जीरो जब ब्रैकेट में दे दिया तो आप ना इन टर्म्स के साथ ut लगा दो, ut। तो देखो यहां पे बेटा txt ये होगा और ये होगा two by s plus one, one by s plus one का स्क्वायर, ये आ गया। तो टू एस प्लस थ्री, एक second, two s plus two है, ये एस प्लस वन, सॉरी ये वन आएगा और ये two times s plus one, two by s plus one. यार देखना टू एस प्लस थ्री आना चाहिए ना। अच्छा यहाँ माइनस था, ओ हो हो हो, तो ये प्लस होएगा तो ये माइनस आएगा, तो ये टू एस प्लस वन हो जाएगा। मैं एक माइनस मिस कर गया। चलो तो कौन सा ऑप्शन आ गया भाई? डी, करेक्ट है, डी आंसर आएगा। इंपल्स रिस्पॉन्स का laplace transform जो होता है that is your Transfer Function. चलो अगला देखो, a certain control system has input RT and output CT. If the input is first passed through a block whose transfer function is e to the power minus s, then applied to the system, the modified output will be.
The modified output will be. Input को डायरेक्टली जब अप्लाई किया तो आउटपुट आया सी टी, और जब हमने इनपुट को पहले एक ब्लॉक से पास किया e to the power minus s से, तब आउटपुट कितना आएगा बताओ भाई। विनय ने आंसर दिया है सी, बाकी लोग बोलो। कुंवर भी कह रहे हैं सी। चलो भाई come on everyone, be very very quick यार, be very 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 quick, come on. जितना फास्ट आंसर दे सकते हो उतना फास्ट आंसर दीजिए। सी देखो यहां पे फंडा क्या है यार, यहां पे ना ये फंडा है, देखो देखो पहले इसने ये क्या है, ये ब्लॉक है e to the power minus s और ये होगा हमारा एल टी आई सिस्टम। ये जो control system दिए रहते हैं ना, ये यूजुअली एल टी आई सिस्टम ही होते हैं। अब इसने मुझे क्या बताया यार कि पहले ना इसने आर टी लगाया इस एल टी आई सिस्टम में, तो इसको आउटपुट क्या मिल गया, सी टी। ठीक है जी, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। लेकिन अब ये कह रहा है कि ये आर टी यहां लगा रहा है, या फिर ऐसा कह लो आर एस, अगर laplace डोमेन में करूं तो यहां पे आपको क्या फंक्शन मिलेगा बेटा, e to the power minus s R S. कैसे? Transfer Function को इनपुट के laplace में मल्टीप्लाई कर दिया। जब Transfer Function इनपुट के laplace में मल्टीप्लाई होगा तो आउटपुट का laplace मिलेगा। ये फंक्शन जो है ना e की power minus s R S, ये टाइम शिफ्टिंग को रिप्रेजेंट कर रहा है। याद करो x t minus t naught is equal to, या उसका laplace क्या होता है, e to the power minus s t naught, है ना। तो e की पावर माइनस एस वन की शिफ्टिंग बता रहा है। अब क्योंकि ये एल टी आई सिस्टम है भाई, तो जितना इनपुट में शिफ्टिंग उतना ही आपके आउटपुट में भी शिफ्टिंग। तो यहां पे क्या आ जाएगा, सी टी माइनस वन। अब मैंने क्या बताया था बेटा, जितना अगर टी माइनस वन कर रहे हो तो सभी टर्म्स में टी माइनस वन आना चाहिए, तो answer should be C. B नहीं हो सकता ना, बी में क्या है, यूनिट स्टेप के अंदर आपका क्या है, टी है। मैंने बताया था जब टाइम शिफ्टिंग करते हैं, याद करो laplace की क्लास में, तो टाइम शिफ्टिंग सारी टर्म्स में होती है, जहां कहीं टी होता है हर जगह वो टी बन जाता है टी माइनस वन।
अब बात आती है बेटा पोल्स एंड जीरोस की। पोल्स एंड जीरोस की मैंने आपको क्या बताया था, जब जीरोस की बात करते हैं, zeros are values of S at which transfer function becomes zero, ठीक है, या फिर आप ऐसा कह दो कि न्यूमरेटर जीरो होता है, मैंने आरओसी में बताया था, याद आ रहा है। और poles are values of S at which denominator becomes zero. अब यहां पे अगर आप देखिए बच्चों, न्यूमरेटर जीरो करना है तो s माइनस टू को जीरो करो, तो इससे s आ गया टू। दूसरी टर्म को जीरो करके देख लो भाई, s plus five equal to zero, तो s आ गया माइनस फाइव। तीसरी टर्म को जीरो करके देख लो, s plus eight equal to zero, तो s आ गया माइनस एट। ये हो गया। तो जब आप न्यूमरेटर का, न्यूमरेटर को जब आप जीरो करते हो तो आपको मिलते हैं जीरोस, ठीक है। अब पोल्स पे आ जाओ, पहला तो s को जीरो करो, डिनोमिनेटर देखते चलो, s प्लस वन को जीरो करो, क्या आएगा, s equal to minus one. S plus six को जीरो करो, क्या आएगा, s equal to minus six. अगला s प्लस नाइन को जीरो करो, क्या आएगा, s equal to minus nine. फिर s plus one minus J three, इसको जीरो करो, क्या आएगा, s equal to minus one plus J three, complex आ गया। फिर s plus one plus J three, इसको जीरो करो तो s आएगा minus one plus J three. अब पता है क्या होता है, ये जो पोल्स और जीरोस आते हैं ना बेटा, इनको एक ग्राफ पे शो किया जाता है। क्या होता है, इनको एक ग्राफ पे शो किया जाता है, जिसको कि हम कहते हैं पोल जीरो प्लॉट। क्या कहते हैं, पोल जीरो प्लॉट। अब सर ये पोल जीरो प्लॉट क्या चीज है? पोल जीरो प्लॉट का बेटा मतलब क्या होता है, सिंपल सीधा साधारण सा, that it is drawn on S plane where poles are एस प्लेन पे दिखाते हो, poles are represented as cross and zeros are represented as dot, circle की तरह। ठीक है, जीरोस को सर्कल की तरह दिखाते हो, पोल्स को आप क्रॉस की तरह दिखाते हो। ठीक है, तो अब देखो यहां पे क्या होता है, ये देखो सिग्मा, ये जे ओमेगा। अब देखना जरा, पहला जीरो कहां पे है बेटा, टू पे है। ये देखो ऐसे दिखा दो, टू पे जीरो, ठीक है। फिर है माइनस फाइव और माइनस एट। पोल्स देखो कहां कहां है, जीरो माइनस वन, पोल जीरो पे आया, माइनस वन पे आया, और ये जीरो वाला देखो कहां पे आ रहा है, minus five minus eight, minus five minus eight. तो फिर माइनस फाइव पे जीरो, फिर माइनस सिक्स पे एक पोल, माइनस फाइव पे एक जीरो, माइनस फाइव पे है ना, तो यहां दिखा दो यार, माइनस सिक्स पे एक पोल, फिर माइनस एट पे एक जीरो है और माइनस नाइन पे एक पोल है, माइनस एट पे एक जीरो है और माइनस नाइन पे एक पोल है। अब देखो यार दो पोल कॉम्प्लेक्स भी हैं, एक है minus one plus J three और एक है minus one minus J three. ये जो दोनों है ना, ये एक दूसरे के कॉन्जुगेट है। आप देखो minus one plus J three का कॉन्जुगेट होता है minus one minus J three, तो these are conjugate of each other. Conjugate कैसे आएंगे देखो, minus one plus J three, ये चीज समझना, इसका रियल पार्ट तो माइनस वन है, ठीक है, और इसका जो इमेजिनरी पार्ट है पहले वाले का है जे थ्री, दूसरे का है माइनस जे थ्री। ये देखो ऐसे एक दूसरे की मिरर इमेज आते हैं अबाउट रियल एक्सिस, ठीक है। तो जो आपके कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट वाले होते हैं ना, पोल्स या जीरोस, वो मिरर इमेज बनते हैं अबाउट रियल एक्सिस। तो याद रहे बेटा, कॉम्प्लेक्स पोल्स और कॉम्प्लेक्स जीरोस और complex zeros exist in, ये ग्राफ तो मेरे हिसाब से हर बच्चा बना सकता है भाई, बना सकते हो ना, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि आप नहीं बना पाओगे। आपको न्यूमरेटर जीरो करके जो भी वैल्यूज मिलेंगी उन्हें सर्कल से शो करना, और जो डिनोमिनेटर जीरो करके वैल्यूज मिलेंगी उन्हें क्रॉस से शो करना। तो जो आपके कॉम्प्लेक्स नंबर्स होते हैं ना बेटा, वो कॉन्जुगेट पेयर में होते हैं। मतलब अगर एक कॉम्प्लेक्स नंबर आपका पोल या जीरो है तो उसका कॉन्जुगेट भी आपका पोल या जीरो होगा। जैसे अगर minus one plus J three एक पोल है तो minus one minus J three भी आपका पोल होगा। और ऐसा किसके लिए होता है? ऐसा तब होता है when we are talking about a real function. मतलब फंक्शन में कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर नहीं आना चाहिए, इमेजिनरी ना आए, और वो तभी हो सकता है जब कॉन्जुगेट पेयर में एग्जिस्ट करें। देखो जैसे ये जो दोनों टर्म है ना, s plus one minus J three, S plus one plus J three, तो ये a plus B A minus B से कंबाइन हो जाएंगी और जे हट जाएगा, तो रियल हो गया ना, रियल बन गया। लेकिन रियल तभी बन सकता है अगर यहां वन माइनस जे थ्री है तो यहां वन प्लस जे थ्री भी हो। अगर दोनों में से सिर्फ एक होता तो इस फंक्शन में एक आयोटा रह जाता, जे माने आयोटा, तो आयोटा रह जाता, then it will be complex, it will not be real. ठीक है जी। अब बात आती है बेटा Block Diagram. ठीक है, अब Block Diagram क्या चीज है? देखो Block Diagram का मतलब होता है सिस्टम का representation in terms of its subsystem. जैसे आप एक गाड़ी ड्राइव कर रहे हो तो गाड़ी के अंदर स्टीयरिंग व्हील है, गाड़ी के अंदर इंजन भी है, गाड़ी के अंदर आपका व्हील्स भी है, ट्रांसमिशन भी है, एग्जॉस्ट भी है, कूलिंग सिस्टम भी है, समझ रहे हो? तो बहुत सारे सिस्टम है। गाड़ी बाहर से भले ही एक बॉक्स एक सिस्टम दिखती है, लेकिन इंटरनली उसके अंदर ढेर सारे सिस्टम्स एम्बेडेड होते हैं। तो अगर हर एक सिस्टम को, जो कार के अंदर हर एक सिस्टम लगाए, उसे अगर एक ब्लॉक से रिप्रेजेंट कर दें तो इन सारे ब्लॉक्स को आपस में कनेक्ट करके मैं पूरी कार डिजाइन कर सकता हूं। तो इस टाइप से मेरा पूरा का पूरा सिस्टम बन सकता है। तो Block Diagram का मतलब क्या होता है? Representing each and every sub part of a system और each and every component of a system in terms of a block. और ब्लॉक क्या शो करता है? एक Transfer Function. हर ब्लॉक क्या रिप्रेजेंट करता है? एक Transfer Function. यानी हम ब्लॉक के इनपुट और आउटपुट के बीच का रिलेशन बता रहे हैं। क्योंकि आप जानते हो बेटा Transfer Function क्या होता है? आउटपुट अपॉन इनपुट होता है ना। तो अगर आप एक ब्लॉक का Transfer Function लिख रहे हो, यानी आप बता रहे हो उसके इनपुट आउटपुट का रिलेशन क्या है, यही होता है Block Diagram. ठीक है, तो यहां पे हम क्या कह रहे हैं, ईच ब्लॉक रिप्रेजेंटेड या represents a subsystem Using its, using its transfer function, using its transfer function, that is it shows input output relationship. तो ये इनपुट आउटपुट रिलेशनशिप शो करता है। इससे पता है फायदा क्या होता है, रीडेबिलिटी बहुत बढ़ जाती है। अगर मैं आपको एक गाड़ी को पूरा खोल के दिखा दूंगा ना, कुछ समझ नहीं आएगी, लेकिन अगर गाड़ी के मैं ब्लॉक्स बना दूं कि देखो गाड़ी में पहले इंजन होता है, इंजन से पावर जाती है मोटर में, मोटर से पावर जाती है व्हील्स में, व्हील्स करते हैं रोटेट। तो अब समझना बड़ा आसान हो गया। तीन बॉक्स दिखा दूंगा, पहला इंजन का दिखा दूंगा, दूसरा आपको मैं मोटर का दिखा दूंगा, तीसरा मैं आपको व्हील्स का दिखा दूंगा। इस तरह से शो करूंगा तो आप रीड कर पाओगे। पूरा उसे खोल के अंदर का सिस्टम दिखा दूंगा तो शायद समझ भी ना आए कौन सा पार्ट एक्चुअली क्या करता है। तो देखो एक काम करते हैं, अभी के लिए यहीं तक हम लोग रखते हैं। इसके आगे हम लोग क्या करेंगे ना, कल मैं आपको पढ़ाऊंगा Block Diagram रिडक्शन, कि कैसे Block Diagram को सिंप्लीफाई किया जाता है। जैसे एक बड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा सिस्टम होगा तो उसमें बहुत सारे छोटे-छोटे ब्लॉक्स लगे होंगे। अब उसे कैसे मिनिमाइज करोगे या उसका कैसे ओवरऑल Transfer Function निकालोगे, ये चीज हम लोग कल कवर करेंगे, ठीक है। तो ये मैं कल कराऊंगा आप लोगों को। देखो ये सारे हैं, take off point, summing point, ये सब चीजें एक साथ ही करेंगे, कल करेंगे, है ना। तो ये आप लोगों का असाइनमेंट है बेटा, असाइनमेंट आप लोग निपटा लेना, कोई भी क्वेरी आती तो हम डिस्कस करेंगे। और देखो अगर आपको अनअकैडमी ज्वाइन करना है बेटा तो मैं आपको बता दूं आपके पास मात्र पांच घंटे बचे हैं to get this twenty percent off. और आप जानते हो बेटा कोड आपको क्या लगाना है, अंकित ESE, ताकि आपको इमीडिएट डिस्काउंट तो मिले ही मिले ट्वेंटी परसेंट का, बट आप मेरी पर्सनल गाइडेंस में आ जाओ, क्योंकि आप जानते हो बेटा इस बार इलेक्ट्रिकल के छह बच्चे मेरी गाइडेंस में तैयारी किए हैं, दस में से छह टॉप रैंक निकाले हैं, ठीक है। अब यहां पे देखो हम अनअकैडमी लाइट सब्सक्रिप्शन भी लाए हैं। जो बच्चे सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं वो अब अनअकैडमी की टेस्ट सीरीज परचेज कर सकते हैं, जिसमें टॉपिक टेस्ट है, सब्जेक्ट टेस्ट है, मल्टी सब्जेक्ट टेस्ट है और मॉक टेस्ट है। बस आपको क्या करना है, अनअकैडमी ऐप पे जाके लाइट चूज करना है और वहां कोड लगाना है अंकित ESE। और अब हमने देखो प्लस और आइकॉनिक में आज स्टडी मटेरियल भी लॉन्च कर दिया है। इस स्टडी मटेरियल में अगर आप देखोगे ना, इतना गजब का प्रेजेंटेशन है कि देखते ही मजा आ जाए, मतलब कि लर्नर का, स्टूडेंट का खुद मन करे कि यार इसको थोड़ा और रीड करते हैं, थोड़ा और पढ़ते हैं, अच्छा लग रहा है। तो ये जो स्टडी मटेरियल है ना, ये टॉप एजुकेटर्स की मेंटोरशिप में बनाया गया है। सिलेबस का कोना कोना, चप्पा चप्पा कवर किया गया है। आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल बढ़ाने के लिए हर कंसेप्ट के बाद प्रॉब्लम्स आपको दी गई हैं।
आपको हर चैप्टर के एंड में क्वेश्चन दिए गए हैं ताकि अपनी अंडरस्टैंडिंग को चेक कर पाओ। और दूसरी बात बेटा, ये ऐप पे है और चैप्टर बाय चैप्टर अपलोडेड है, तो कभी भी आप कॉलेज जा रहे हो, कॉलेज से आ रहे हो, जॉब पे जा रहे हो, जॉब से आ रहे हो, आप हमेशा इसे रेफर कर सकते हो। तो अगर आप लेना चाहते हो बेटा तो आपको अनअकैडमी प्लस या आइकॉनिक लेना पड़ेगा और उस पर कोड लगाना पड़ेगा अंकित ई एस ई। दूसरी बात बेटा, अगर आप आइकॉनिक लेते हो तो यही स्टडी मटेरियल ना आपके घर पे डिलीवर कराया जाएगा, यानी फिर आपके पास हार्ड कॉपी आ जाएगी। यानी कि अगर आप ऐप नहीं भी यूज कर रहे हो, फोन या लैपटॉप नहीं भी चला रहे हो, तो भी आप स्टडी मटेरियल को अपने कॉलेज में कैरी करके ले जा सकते हो। आप बस में ट्रैवल करते हुए पढ़ सकते हो, तो आप ये चीजें भी कर सकते हो और शायद बुक से आपका एक एक्सपीरियंस बेटर हो पाए, but that is for GATE iconic subscription 1 year और अबव। और देखो ये लेटेस्ट बैच है यार, जहां EMT स्टार्ट किया है मैंने, सिद्धार्थ सर ने एनालॉग और रेड्डी सर ने नेटवर्क। मेरा भी नेटवर्क आने वाला है लेकिन एटीन्थ ऑफ मई से आएगा। एटीन्थ ऑफ मई से फोर्टीन्थ ऑफ जून तक मैं नेटवर्क पढ़ाऊंगा प्लस पे, और फिर फिफ्टींथ ऑफ जून से मशीन्स। और देखो एसेंट बैच है 2024 वाले बच्चों के लिए, तो अगर आप सेकंड ईयर में हो या थर्ड ईयर में हो, दोनों ही तरह के बच्चे हमारे साथ तैयारी कर सकते हो। और यार देखो, कहने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, आपके सामने है रिजल्ट, है ना। हम लोग अपने बारे में क्या बताएं, रिजल्ट बोलता है, इन बच्चों की सक्सेस स्टोरीज बोलती हैं। आप देखो इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का सबसे बेहतरीन इस साल का रिजल्ट प्रोड्यूस किया अनअकैडमी ने, और ये लेजेंडरी रिजल्ट है यार, ये रिकॉर्ड ब्रेकिंग रिजल्ट है। सिर्फ रिजल्ट नहीं है, ये हिस्ट्री लिखी गई है कि जो लोग डाउट करते थे ना कि ऑनलाइन से कैसे रैंक आ सकती है, जो बच्चे ये कहते थे नहीं सर रैंक लाने के लिए तो क्लासरूम चाहिए ही होता है, उनको बेटा ये जवाब है कि अगर बच्चा सीरियस हो, अगर बच्चा पढ़ना चाहे तो ऑनलाइन लर्निंग से कुछ भी हो सकता है। और अब तो ऑनलाइन लर्निंग और ज्यादा मजेदार हो गई है क्योंकि अनअकैडमी ने इतना तक सिस्टम आपको दे दिया है क्लास में कि आप टीचर से रेज हैंड करके ऑडियो पे बात कर पाओ, मतलब मजा ही आ गया यार। अब तो ऑनलाइन क्लासरूम में ना एकदम ऑफलाइन वाली फील्ड डाल दी है और ऑफलाइन के जितने ड्रॉबैक थे सारे हटा दिए हैं। और देखो अगर अनअकैडमी ज्वाइन करना और बेस्ट रैंक लानी है बेटा तो आइकॉनिक के लिए जाना। यहां ना आपको सबसे बढ़िया बेनिफिट मिलता है एक पर्सनल कोच। ये खुद एक टॉपर है, गेट और ईएसई का रैंकर है। ये क्या करता है ना, ये मेक श्योर करता है कि आपकी तैयारी ट्रैक पे है, पूरा टाइम टेबल बनवाएगा मस्त तरीके से। इवन टीचर्स आपको पर्सनल लेवल पे गाइड करेंगे, टेस्ट का सेपरेट एनालिसिस मिलेगा जहां हम आपको बताएंगे आपकी स्ट्रेंथ और वीकनेस, आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा घर पे डिलीवर कराया जाएगा, डेडिकेटेड डाउट इंस्ट्रक्टर होंगे जो आपका one to one doubt clear करेंगे।
अगर नहीं ले सकते तो प्लस पे आना। देखो जो भी हम प्लस वाले बच्चे को देंगे ना वो आइकॉनिक को तो मिलेगा ही, ओवर एंड अबव ये सारे बेनिफिट मिलेंगे, ठीक है। अब क्या मिलेगा प्लस में? लाइव और रिकॉर्डेड क्लास, हर संडे टेस्ट मिलेगा, सारे कोर्सेज स्ट्रक्चर्ड होंगे। अगर आप मेरी प्रोफाइल जाके देखोगे ना, मेरे दिसंबर तक के कोर्सेज का मैं शेड्यूल डाल चुका हूं, डे बाय डे किस दिन क्या पढ़ाऊंगा इतना तक बता दिया हूं। आपको अनलिमिटेड एक्सेस है, एक सब्जेक्ट आपको दो टीचर से पढ़ना है, तीन से आपकी मर्जी है। रैंक इंप्रूवमेंट बैचेस भी आते हैं, क्रैश कोर्सेज भी, और अनअकैडमी लाइट के बारे में जो मैंने बताया ना वो दोनों सब्सक्रिप्शन में इंक्लूडेड है। और देखो अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप ड्यूरेशन चूज कर लो बेटा, थर्ड ईयर वाले ट्वेल्व मंथ्स ले लो और सेकंड ईयर वाले ट्वेंटी फोर मंथ्स ले लो, लेकिन कोशिश करना बेटा आइकॉनिक पे जाने की। और कोड याद रखना अंकित ईएसई, इससे इमीडिएट अगर आज रात के बारह बजे तक लेते हो ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा। और मजे की बात यह, आप ये अमाउंट वन टाइम दे सकते हो, इंस्टॉलमेंट में दे सकते हो, पार्ट्स में ब्रेक करके दे सकते हो, या फिर अनअकैडमी से लोन ले सकते हो ताकि बाद में रीपे कर दो। और ये है मेरा टेलीग्राम चैनल यार, जहां नोट्स, नोटिफिकेशन, स्टडी मटेरियल सब चीज फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। इस क्लास के खत्म होते ही मैं इस पीडीएफ का लिंक भी आपको इसी यहीं पे दे दूंगा, ठीक है। और अगर अनअकैडमी आ गए तो एक और मजा आता है, यहां पे आप जितने मर्जी डाउट पूछ लो यार। जैसा आप देखते हो यार यूट्यूब में ऑब्वियसली डाउट आंसर कर पाना फीजेबल नहीं है। आज ही कोई बच्चा कंट्रोल की क्लास में मशीन का डाउट पूछ रहा था, तो ऐसा नहीं हो पाता, लेकिन यहां पे फैसिलिटी है, आपको बस डाउट का पिक्चर क्लिक करके अपलोड करना है, अपनी ब्रांच टैग करनी है, आपको लैंग्वेज बतानी है किस लैंग्वेज में वीडियो सोल्यूशन चाहिए, हम आपको जल्दी से जल्दी वीडियो सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो बहुत बढ़िया, नहीं लगे तो उसको थम्स डाउन देके रिव्यू रिक्वेस्ट कर लीजिएगा ताकि आपको नया सोल्यूशन मिल जाए। और अगर अब भी कोई क्वेरी बचती है अनअकैडमी से रिलेटेड तो भाई ये मेरी टीम का नंबर है, इस पे कॉल करने से झिझकिएगा मत, इस पे कॉल कीजिए, आपको सारी इंफॉर्मेशन दी जाएगी। So thank you everyone, like share subscribe जरूर करें और कमेंट करें वीडियो कैसा लगा। फिर मिलेंगे चलते चलते, लेट्स क्रैक इट।